आज का हमारा जो लेक्चर है वो होगा हार्ट डिसऑर्डर। ठीक है, हार्ट डिसऑर्डर के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। करीब पंद्रह डिसऑर्डर हम डिस्कस करेंगे जो हार्ट से रिलेट करते हैं। ठीक है, heart related fifteen disorder discuss करने वाले हैं। और जो आज का लेक्चर होने वाला है वो हमारा लास्ट लेक्चर होने वाला है, जो हमने यूनिट स्टार्ट की थी ब्लड एंड कार्डियोवास्कुलर सिस्टम, तो उसका ये लास्ट लेक्चर है। नेक्स्ट जो वीडियो स्टार्ट होगी उसके अंदर यूनिट स्टार्ट होगी डाइजेशन। फिर हम डाइजेशन चैप्टर, पूरी जो डाइजेशन चैप्टर या यूनिट है जो भी है वो हम कंप्लीट करने वाले हैं। उसके बाद एक्सक्रिएशन कंप्लीट करेंगे। तो देख देखते हैं आज की लास्ट क्लास के अंदर डिसऑर्डर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं डिसऑर्डर से। बहुत ही ईजी है, बहुत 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 ही आसान है, तो समझिए कैसे है। कार्डियोमेगली, सबसे पहला डिसऑर्डर कार्डियोमेगली पढ़ते हैं। जैसा कि आपको दिख रहा होगा, cardio plus megaly, cardio is related to heart and megaly क्या होता है, एनलार्जमेंट, यानी कि enlargement of heart is known as cardiomegaly. ठीक है, second ectopic cordis. Ectopic cordis, ectopic word जहां भी आपको दिखे ना उसका मतलब होता है डिस्प्लेस्ड। ठीक है, डिस्प्लेस्ड मतलब होता है, और कोर्डिस क्या है, cordis is related to heart. तो एक्टोपिक कोर्डिस का मतलब क्या है, अगर हार्ट यानी कि अपना जो दिल है वो ओरिजिनल पोजीशन से क्या हो जाए, थोड़ा सा डिस्प्लेस हो जाए, तो उसको हम उस कंडीशन को एक्टोपिक कोर्डिस बोलते हैं। नेक्स्ट देखिए डेक्स्ट्रोकार्डिया एंड लेवोकार्डिया। डेक्स्ट्रो का मतलब होता है राइट, डेक्स्ट्रो का मतलब राइट होता है और लेवो का मतलब लेफ्ट होता है। डेक्स्ट्रो और लेवो ये आप कहीं भी पढ़ो, किसी भी सब्जेक्ट के अंदर पढ़ो, केमिस्ट्री के अंदर पढ़ो, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के अंदर पढ़ो, या फिर फार्मास्यूटिकल एनालिसिस में पढ़ो, कहीं पे भी पढ़ो आप, डेक्स्ट्रो और लेवो का मतलब सेम रहेगा। डेक्स्ट्रो मतलब राइट और लेवो मतलब लेफ्ट। जैसे कि आपने ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के अंदर पढ़ा होगा डेक्स्ट्रो रोटेटरी और लेवो रोटेटरी, सेम वही है। लेवो मतलब लेफ्ट, रोटेटरी मतलब रोटेट होना, मतलब जो लेफ्ट साइड के अंदर रोटेट होता है वो लेवो रोटेटरी है। ठीक सेम वैसे ही यहाँ पे है। देखिए देखिए डेक्स्ट्रोकार्डिया, डेक्स्ट्रोकार्डिया का मतलब क्या होता है, डेक्स्ट्रो मतलब राइट और कार्डिया मतलब हार्ट। जो हार्ट है वो अगर राइट साइड की तरफ थोड़ा सा झुक जाए, थोड़ा सा टिल्ट हो जाए, तो उसको बोलेंगे dextrocardia. Is that clear? Levocardia, जैसा कि आपको पता है जो हमारा हार्ट होता है वो थोड़ा सा लेफ्ट साइड झुका हुआ है, पहले से ही झुका हुआ है, वो वो ओरिजिनल पोजीशन है। तो इसलिए अगर हमारा जो हार्ट है वो ज़्यादा झुक जाए, ओरिजिनल पोजीशन से ज़्यादा झुका हुआ हो, उसको बोलेंगे लेवोकार्डिया। ठीक है, हार्ट शिफ्टेड और एक्सेसिवली टुवर्ड्स लेफ्ट, मतलब ज़्यादा ही झुका हुआ होना लेफ्ट साइड से, ओरिजिनल पोजीशन से ज़्यादा, तो वो होगा levocardia. Is that clear?
नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट होता है ब्रेडिकार्डिया एंड टैकीकार्डिया। देखिए ब्रेडिकार्डिया, ब्रेडी मतलब होता है हार्ट रेट का कम हो जाना, ठीक है, तो ये होता है ब्रेडिकार्डिया। ब्रेडिकार्डिया के अंदर होता है जो हमारी हार्ट बीट है वो कम हो जाती है, तो decrease in heart rate. Tachycardia, tachycardia वो कंडीशन होती है जहाँ पे हमारी हार्ट रेट इंक्रीज हो जाती है, ठीक है, तो इंक्रीज इन हार्ट रेट। अगर आपको याद कैसे करना है, ये एक याद कर लो, दूसरा ऑटोमेटिक याद हो जाएगा। अब एक कैसे याद करना, आपको ब्रेडिकार्डिया याद करना है, टैकीकार्डिया ऑटोमेटिकली याद हो जाएगा। कैसे, देखिए bradycardia start from B, और बी से क्या बनता है, बिलो, और बिलो का मतलब क्या होता है, डिक्रीज होना, इसलिए आप याद करो कि डिक्रीज इन हार्ट रेट क्या होता है, ब्रेडिकार्डिया। Is that clear? तो ये ऐसे आपको याद करना है, ब्रेडिकार्डिया, बी से बिलो, बी से ब्रेडिकार्डिया, बिलो का मतलब डिक्रीज होना, इसलिए decrease in heart rate bradycardia होगा। इसका उल्टा क्या होगा, टैकीकार्डिया, मतलब उसके अंदर इंक्रीज हो जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट है कार्डिक एरिथमियाज। कार्डिक एरिथमिया क्या होता है, ये होता है इरेगुलर हार्ट बीट। अगर हमारी जो हार्ट बीट है वो इरेगुलर हो जाए तो क्या होगा, कार्डिक एरिथमियाज बोलेंगे उस कंडीशन को। अब नेक्स्ट है एन्यूरिज्म। एन्यूरिज्म क्या होता है, एन्यूरिज्म ये होता है कि हमारी जो ब्लड वेसल्स होती है ना, अगर उसके अंदर जैसे हमारी ब्लड वेसल है, इसके अंदर एक बबल टाइप स्ट्रक्चर बन जाए। अब जैसे ये बबल टाइप स्ट्रक्चर बन जाएगी तो क्या होगा, ये जो पोजीशन है, ये जो ब्लड वेसल्स के अंदर जो वॉल है ये थीन हो जाएगी। अगर ये थीन हो गई और यहाँ पे एक बबल है तो इसका रप्चर होने का खतरा भी बना रहता है, ठीक है। इस कंडीशन को हम बोलते हैं एन्यूरिज्म। अगर हमारी ब्लड वेसल्स के अंदर एक bubble type structure, balloon type structure create हो जाए तो उसको हम एन्यूरिज्म बोलते हैं। अब ये बबल टाइप स्ट्रक्चर होने से होगा क्या, जो ब्लड का फ्लो है वो डिक्रीज हो जाएगा, ठीक है। ब्लड का फ्लो क्या है, डिक्रीज हो जाएगा वो, इससे ये होता है। अगर ज़्यादा ये दोनों साइड अगर हो गई तो क्या है, ये बहुत ज़्यादा कम हो सकता है और चेस्ट में पेन भी हो सकता है, क्योंकि ऑक्सीजन का लेवल भी घट जाएगा, ऑक्सीजन पहुंचेगी नहीं आगे जाके, ठीक है। तो ये होता है एन्यूरिज्म, फॉर्मेशन ऑफ बबल और balloon like structure in the wall of blood vessels leading to their thickening, thin वो उसकी जो ब्लड वेसल्स की वॉल वो थीन हो जाएगी and increase chance of rupture, और उसका फटने का डर भी रहता है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आता है एर्थेरोस्क्लेरोसिस। एर्थेरोस्क्लेरोसिस क्या होता है, हमारी ब्लड वेसल्स के अंदर या तो कोलेस्ट्रॉल या कैल्शियम ये अगर डिपॉजिट हो जाते हैं ना तो उस कंडीशन को एर्थेरोस्क्लेरोसिस बोलते हैं, ठीक है। और स्पेशली अगर ये कोरोनरी आर्टरी के अंदर हो जाए उसको हम एक स्पेशल नाम दे देंगे coronary artery disease. Is that clear? तो ये होता है atherosclerosis. Calcium fibrous blood vessels leading to its narrowing and blocking blood supply, और जो ब्लड सप्लाई है वो ब्लॉक हो जाएगी। If it occur in coronary artery it is called coronary artery disease, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है मायोकार्डियल इस्चीमिया। मायोकार्डियल इस्चीमिया क्या होता है, जो हार्ट मसल तक जो नॉर्मल अमाउंट में ऑक्सीजन पहुंचनी होती थी उसके अंदर कमी हो जाती है, मतलब प्रॉपर अमाउंट ऑक्सीजन का हार्ट मसल तक पहुंच नहीं पाता है। तो इसी को हम क्या बोलते हैं, मायोकार्डियल इस्चीमिया बोलते हैं। तो deficient oxygen supply to heart muscles may occur due to C A D, CAD, coronary artery disease. क्यों हो जा, इसकी वजह से, ये रहा कोरोनरी आर्टरी डिजीज, इसकी वजह से भी मायोकार्डियल इस्चीमिया हो सकता है, क्योंकि जो ब्लड की सप्लाई है वो रुक जाती है, ब्लड की सप्लाई बहुत ही कम जाने लगती है। ब्लड क्या करता है, ब्लड का काम क्या होता है, ऑक्सीजन कैरी करवाना। अगर ब्लड की सप्लाई कम हो गई तो ऑक्सीजन तो कम ही जाएगा, जाहिर सी बात है, इसलिए ऑक्सीजन में कमी हो जाएगी और मायोकार्डियल इस्चीमिया हो जाएगा। Is that clear? और इसका कोई सिम्टम्स तो नहीं होता है, लेकिन अगर किसी को मायोकार्डियल इस्चीमिया है तो कैसे हम पता लगाएंगे? हम पता लगाएंगे ईसीजी, उसका हम ईसीजी करवाएंगे और ईसीजी के अंदर जो एसटी सेगमेंट है वो हमको डिप्रेस्ड मिलेगा, तो उससे पता चल जाएगा इस बंदे को मायोकार्डियल इस्चीमिया है। Is that clear? Next देखिए, नेक्स्ट आता है एंजाइना पेक्टोरिस। एंजाइना पेक्टोरिस भी कुछ इसी टाइप में होता है। इसके अंदर पेन होता है, एक acute chest pain. Chest pain को हम क्या बोल देते हैं, एंजाइना पेक्टोरिस होता है। ये फिजिकल स्ट्रेस की वजह से होता है, लेकिन ये ऑक्सीजन की कमी की वजह से भी होता है, ठीक है। अब अगर आप रेस्ट करोगे तो ये जो पेन है ये ठीक हो जाएगा, ठीक है। बट इट्स सबसाइड्स, सबसाइड्स का मतलब होता है ख़त्म हो जाना, पेन का ख़त्म हो जाना एट रेस्ट, जो ये पेन है ये ख़त्म हो जाएगा। तो a symptoms of acute chest pain during physical stress and it subsides at rest. Myocardial infarction, myocardial infarction यानी कि हार्ट अटैक, हार्ट अटैक आ जाना, ठीक है। हार्ट अटैक आ जाएगा, कोई भी जो आर्टरी है या वेन है वो ब्लॉक होके डैमेज होगी तो क्या होगा, एकदम से हार्ट अटैक आएगा, तो उसको बोलते हैं हार्ट अटैक की कंडीशन को मायोकार्डियल इन्फेक्शन बोलते हैं। कार्डियक अरेस्ट यानी कि बिल्कुल ही जो हार्ट है उसका काम करना ही, वो पंप करना ही बंद कर देगा, तो वो कार्डियक अरेस्ट होता है, मतलब कि आराम, अरेस्ट मतलब आराम करना। अब जो हार्ट है वो आराम करने लगा, यानी कि पर्सन डाई हो गया, हार्ट स्टॉप्स बीटिंग, तो this is known as cardiac arrest. Next देखिए, नेक्स्ट क्या है, हार्ट फेलियर। हार्ट का फेल हो जाना, मतलब कि हार्ट जो है वो पंप करते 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 इनएबल हो जाए एक प्रॉपर अमाउंट ऑफ ब्लड पहुंचाने में, तो वो हार्ट फेलियर हो जाएगा, ठीक है। It is inability of heart to pump adequate amount of blood, adequate यानी कि proper amount, usually results in congestion of it called congestive heart failure. अब क्या होगा, जो हार्ट है वो क्या करेगा, ब्लड को एक प्रॉपर अमाउंट ऑफ ब्लड जो पंप करवाना वो नहीं कराएगा। अब क्या होगा, बैकफ्लो होके जो ब्लड है वो क्या है, लंग्स के अंदर आ सकता है। अब जैसे लंग्स के अंदर अगर वो ब्लड इकट्ठा हो गया तो उस कंडीशन को हम कंजेस्टिव हार्ट फेलियर बोल देते हैं, ठीक है। उस कंजेशन का मतलब होता है जमा होना।
हाइपरटेंशन, हाइपरटेंशन, हाइपर माने ज़्यादा, टेंशन माने प्रेशर, मतलब कि ब्लड प्रेशर का ज़्यादा होना हाइपरटेंशन कहलाता है। एक नॉर्मल वॉल्यूम से, नॉर्मल वॉल्यूम जो होती है वो होती है one twenty by eighty M M H G, ये नॉर्मल वॉल्यूम होती है। जो आपको बुक्स के अंदर डाटा मिलेगा वो वन ट्वेंटी बाई एट्टी मिलेगा, लेकिन आज के कल्चर को देखते हुए, आज के खान पान को देखते हुए ये नॉर्मल है वो इतना है। जो हमारा जो नॉर्मल ब्लड, ब्लड प्रेशर है वो one forty by ninety M M H G ये नॉर्मल है। अभी फ़िलहाल नॉर्मल बोला गया है क्योंकि हमारा जो खान पान है वो बहुत ही चेंज हो गया पहले से, इसलिए अब ये नॉर्मल है। लेकिन एग्जैक्ट डाटा one twenty by eighty आपको मिलेगा बुक्स के अंदर। अगर इस वैल्यू से ज़्यादा ब्लड प्रेशर मेजर हुआ इंस्ट्रूमेंट के अंदर तो आपको हाइपरटेंशन है, यानी कि ब्लड प्रेशर ज़्यादा है। हाइपरटेंशन दो टाइप का हो सकता है, या तो प्राइमरी हो सकता है या फिर सेकेंडरी हो सकता है। जो प्राइमरी हाइपरटेंशन है उसके अंदर हमको पता ही नहीं होता कि रीज़न क्या है इसका, क्यों हुआ, लेकिन जो सेकेंडरी हाइपरटेंशन है उसके अंदर हमें पता होता है कि रीज़न क्या है। तो primary hypertension is due to unknown reason and secondary hypertension is due to some other disease like diabetes या ओबेसिटी। ठीक है, सेकेंडरी हाइपरटेंशन के अंदर हमें रीज़न पता होता है, लेकिन प्राइमरी हाइपरटेंशन के अंदर हमने रीजन पता नहीं होता है। तो ये हमारे पंद्रह डिसऑर्डर थे, हार्ट डिसऑर्डर थे जो हमने किए। ठीक है, ये आज का हमारा लास्ट लेक्चर है। कौन सी यूनिट? यूनिट नंबर वन स्टार्ट की है हमने। हमने यूनिट वन स्टार्ट की है B pharmacy 2nd sem की, जिसको बोलते हैं ब्लड एंड कार्डियोवास्कुलर सिस्टम। उसके अंदर ब्लड भी आता है और कार्डियोवास्कुलर यानी कि हार्ट से रिलेटेड भी हमने आज फिनिश कर दिया है। ठीक है, तो अगर आपको इसके नोट्स चाहिए तो आपको क्या करना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर जाना है, वहाँ पे आपको लिंक दिया मिलेगा, आप उस पर क्लिक कीजिए, आपको ये बिल्कुल सारे नोट्स मिल जाएंगे। जो भी इस लेक्चर में भी पढ़ाया ये नोट्स आपको मिल जाएंगे। ठीक है, तो आज की वीडियो में बस इतना ही। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।